जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अल्फ़ाबेट पहले अक्षर के नाम वाले व्यक्ति कैसे होते हैं। मतलब नाम के पहले अक्षर जिनका ए लगता है, बी लगता है, सी, मतलब जितने भी अक्षर होते हैं उनका स्वभाव कैसा होता है, व्यक्तित्व कैसे होते हैं, दिखने में कैसे होते हैं, इनका काम क्या होता है, ये सारे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले आज हम बात करेंगे ए अक्षर के बारे में। देखिए, जिन लोगों का नाम मतलब अल्फ़ाबेट के पहले अक्षर यानी ए से शुरू होता है, वे काफ़ी मेहनती होते हैं, धैर्यवान व्यक्ति होते हैं। से इन्हें ज़्यादातर आकर्षण दिखने वाले लोग बहुत पसंद होते हैं और ये खुद भी आकर्षण अपने आप को दिखना पसंद करते हैं। इनमें किसी भी परिस्थिति के अनुसार खुद को डालने की गजब क्षमता होती है और इनकी पसंद भीड़ से थोड़ी ज़रा अलग हटकर होती है। शिक्षा या कैरियर के मामले में ये लक्ष्य तक पहुंचने से पहले हार मानने वालों में से नहीं होते और किसी भी मतलब ऐसे व्यक्ति किसी भी काम को अंत तक पहुंचाने के लिए हर संभव प्रयास करते रहते हैं। रोमांस के मामले में ये लोग जरा पीछे ही रहते हैं और अपनी भावना को जताना इनके लिए संभव नहीं होता, लेकिन अपने प्यार और रिश्तों को पूरा महत्व देते हैं ऐसे लोग। घुमा फिराकर बातें करना इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होता, भले ही सच कड़वा हो लेकिन ये उसे स्वीकार करते हैं। बात चाहे पर्सनल हो या प्रोफेशनल, ये खुले तौर पर अपने विचार रखने में विश्वास रखते हैं। हालांकि ये लोग हिम्मत वाले भी होते हैं, लेकिन फिर भी परिस्थितियों से बचकर निकलने की कोशिश करने भी इनकी आदत में शुमार होता है। कभी-कभी ए से नाम वाले लोग मतलब ए नाम वाले लोग आलसी भी होते हैं और इन्हें बात-बात पर गुस्सा भी ज़्यादा आता है। अब बात करेंगे नाम के पहले अक्षर वाले बी अक्षर वाले व्यक्ति कैसे होते हैं। आपने अपने फ़ोन या सिस्टम पर बी से बनने वाला स्माइली तो ज़रूर देखा होगा, चश्मा लगाए हुए एटीट्यूड विद स्माइल। जी हाँ, जिन लोगों के नाम का बी अल्फ़ाबेट से शुरू होते हैं वे कुछ भी मतलब कुछ ऐसे होते हैं। यह लोग ज़िंदगी में नए नए रास्ते तलाशने में यकीन रखते हैं। किसी एक रास्ते को चुनकर उस पर आगे बढ़ना इनके बस की बात नहीं है। नया नया मतलब रास्ता देखते हैं और वहीं पर रुक जाते हैं। संवेदनशील होते हैं और दोस्तों के साथ आसानी से घुल मिल नहीं पाते। ये अपने अंदर एक तरह के राज को समेट कर रखते हैं और कई बार तो इनके करीबी भी नहीं जान पाते इनके गुप्त बातें। वैसे तो ये ज़्यादा दोस्त नहीं बनाते, लेकिन जिससे भी दोस्ती रखते हैं, बिल्कुल दिल से रखते हैं। रोमांस के मामले ये खुले विचार रखते हैं और इजहार ए मोहब्बत से भी इन्हें कोई परहेज नहीं होता। हाँ, यह बात और है कि प्यार में ये लोग धोखा भी खूब खाते हैं। खुद पर नियंत्रण रखना इनकी विशेषताएं हैं। खूबसूरत और आकर्षण चीज़ें इन्हें बेहद पसंद होती है। अब बात करेंगे नाम का पहला अक्षर सी जिनका शुरू होता है। जिन लोगों के नाम सी से शुरू होते हैं वे सफलता के मामले में भी सी से ही सिक्योर होते हैं, यानी इन लोगों को हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। शकल हो सूरत से यह काफ़ी खूबसूरत और आकर्षण भी होते हैं और हमेशा किस्मत साथ लेकर चलते हैं। मतलब यह लोग काम के मामले में बहुत खुशकिस्मत होते हैं और आगे बढ़ने से इन्हें कोई नहीं रोक सकता। खुद को हमेशा व्यवस्थित और बेहतर बनाए रखना इन्हें बेहद पसंद होता है, इसलिए यह खुद को आकर्षण बनाए रखने में कोई कसर नहीं छोड़ते। दूसरे के दुख दर्द में साथ देना और मदद करना इनकी खासियत होती है। खुशी में न सही लेकिन गम में यह कभी किसी का साथ नहीं छोड़ते और अंत तक निभाते हैं। स्वभाव से काफ़ी इमोशनल और कभी-कभी चंचल भी होते हैं। रोमांस और प्यार के मामले में बहुत खुले होते हैं। यदि इन्हें अपने हिसाब से कोई न मिले तो भी ये मस्त होकर अकेले ही खुश रह लेते हैं, लेकिन जिन्हें पसंद करते हैं उनके बेहद करीब होते हैं और प्यार के मामले में काफ़ी समर्पित ऐसे व्यक्ति होते हैं। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर डी होता है। देखिए, डी नाम वाले लोगों का भाग्य बिल्कुल डी से बनने वाली स्माइली की तरह ही होता है, यानी हंसता खिलखिलाता हुआ। सफलता के मामले ये लोग काफ़ी खुशकिस्मत होते हैं और हर काम में इन्हें बहुत सफलता मिलती है। कभी-कभी ज़रूर इनका भाग्य साथ नहीं देता, लेकिन इन्हें विचलित नहीं होना चाहिए क्योंकि इन्हें आगे चलकर ढेर सारी खुशियां मिलती है। ये लोगों के बातों पर ध्यान देना पसंद नहीं करते, बल्कि अपने मन की करना ही इन्हें भाता है। एक बार यह लोग अगर कुछ करने की ठान लेते हैं तो उस काम को पूरा करके ही ऐसे लोग जो है मानते हैं। ये लोग स्मार्ट होते हैं और बगैर किसी प्रयास के भी इनके व्यक्तित्व में गजब का आकर्षण होता है। किसी की मदद करने के मामले में हमेशा आगे रहते हैं, फिर चाहे वह दोस्त हो या दुश्मन हो, हमेशा मदद के लिए तैयार होते हैं। प्यार के मामले में डी वाले नाम वाले व्यक्ति काफ़ी जिद्दी और दृढ़ होते हैं। जिन्हें ये पसंद करते हैं उन्हें पाने के लिए अपने प्रयासों में कोई कसर नहीं छोड़ते। रिश्ता निभाने के मामले में यह लोग बड़े दिल वाले होते हैं और पूर्ण समर्पित होने के साथ ही विश्वास पात्र भी होते हैं। अब बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर ई से शुरू होता है। देखिए, जिन लोगों के नाम ई से शुरू होते हैं हँसी मजाक उनकी आदतों में शुमार होता है। ये लोग कुछ मुँहफट सा मिजाज लिए हुए होते हैं और इन्हें टोकने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं होते। ऐसे लोगों से ये तुरंत किनारा करना ही बेहतर समझते हैं।
और तरह तरह का इन्हें अच्छा रहना पसंद नहीं लगता। सब कुछ व्यवस्थित और सलीकों में रहना ही पसंद होता है। प्यार के मामले में मतलब ये थोड़े कम ही संजीदा होते हैं, लेकिन इनका मिजाज दिल फेंक आशिकी की तरह होता है। कब किस पर आ जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। वैसे तो इनकी ज़िंदगी में रिश्तों के मामले में उतार चढ़ाव आते ही रहते हैं और लोगों का आना जाना लगा ही रहता है, लेकिन एक बार अगर यह दिल में किसी को पक्की जगह दे दे बैठे तो उनके प्रति पूरी तरह से समर्पित होते हैं। अब बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर एफ से शुरू होता है। एफ से नाम की शुरुआत होने वाले लोग जिम्मेदारी के मामले में बिल्कुल फिट होते हैं। ये लोग जीवन में हर चीज़ का संतुलन बनाकर चलते हैं और पैसे खर्च करने के मामले में काफ़ी सोच विचार कर चलते हैं। वैसे तो आत्मविश्वास से भरपूर होते हैं, लेकिन स्वभाव से बहुत संवेदनशील और भावुक होते हैं। ये ज़्यादातर अकेले रहना पसंद करते हैं, लेकिन प्यार के मामले में एक कदम आगे ही रहते हैं। जीवन में प्यार को काफ़ी महत्व देते हैं और रोमांस के मामले में भी किसी से कम नहीं होते। यूँ समझिए जितना यह प्यार को अहमियत देते हैं उतना ही रोमांस भी ये करते हैं। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर जी से शुरू होता है। कुछ ऐसा ही अंदाज होता है जिन लोगों का जिनका नाम जी से शुरू होता है। ये किसी की मदद करने के लिए हमेशा तैयार होते हैं और खुद को हर परिस्थिति में ढाल लेने की क्षमता इनमें होती है। ये लोग दिल के बहुत साफ होते हैं, इसलिए चीज़ों को तोड़ मरोड़ कर या गोल मोल कर पेश करना इनकी आदत में नहीं होता। ये हमेशा अपनी गलतियों से सबक लेकर आगे बढ़ते रहते हैं और सतर्क रहते हैं। बेवजह किसी पर खर्च करना इनकी डिक्शनरी में शामिल नहीं होता, लेकिन ये प्यार के मामले में काफ़ी ईमानदार होते हैं। प्यार में हमेशा समझदारी और धैर्य रखने में विश्वास रखते हैं। इनका व्यक्तित्व आकर्षण होता है, लेकिन यह लोग हर किसी से घुलने मिलने में रुचि नहीं रखते। जिन लोगों को यह अपना मानते हैं उनकी अहमियत हमेशा बनाए रखते हैं। अब बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर एच से शुरू होता है। देखिए, एच से शुरू होने वाले नाम के लोग राजसी स्वभाव के होते हैं। मस्त मौला बेफिक्र जिंदगी जीना पसंद करते हैं। इनके लिए पैसा बहुत महत्वपूर्ण होता है। हालांकि ये लोग दिल के सच्चे होते हैं, हंसमुख स्वभाव के साथ माहौल को हल्का बनाकर रखते हैं, लेकिन कभी-कभी ये बहुत संकोची और शर्मीले स्वभाव के भी होते हैं। इन्हें अपनी छवि और मान सम्मान की बहुत चिंता होती है। किसी की मदद के लिए यह हमेशा तैयार रहते हैं और कोई निर्णय लेने में देर नहीं लगाते। वैसे तो काफ़ी दिलदार टाइप के होते हैं, लेकिन इनमें चतुराई भी बहुत होती है, जो यह कभी भी शो नहीं होने देते। प्यार में पड़ने पर यह सामने वाले के लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन प्यार के इजहार की उम्मीद इनसे नहीं की जाए तो बेहतर है, क्योंकि ये इनके बस की बात नहीं होती। बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर आई से शुरू होता है। देखिए, स्वभाव से काफ़ी संवेदनशील होते हैं ऐसे नाम के व्यक्ति और अक्सर लोगों के आकर्षण को केंद्रित करते हैं। यह लोग अपनी बात से पलटने में बहुत माहिर होते हैं और उन्हें इस बात का कम ही होश रहता है कि यह सही के साथ दे रहे हैं या गलत का। इस तरह के लोग किसी को भी आसानी से आकर्षित करने की क्षमता रखते हैं, लेकिन इनके हाथ से सब कुछ फिसलने में भी देर नहीं लगती। हर काम के काफ़ी सोच समझ कर करने की आदत इनकी विशेषताएं हैं। दिखने के मामले में लोग काफ़ी आकर्षण और सेक्सी होते हैं, लेकिन प्यार पाने की चाहत इनके अंदर बसी होती है। बात करेंगे जिनके नाम का अक्षर पहला जे से शुरू होता है। देखिए, जिन लोगों के नाम की शुरुआत जे से होती है वे स्वभाव के चंचल होते हैं। दिखने में तो ये खूबसूरत होते हैं, साथ ही अच्छे गुणों का होना भी इनके व्यक्तित्व की विशेषताएं होती है। एक बार इन्होंने जो ठान लिया है फिर तो ये किसी की नहीं सुनते और वह काम करके ही मानते हैं। हाँ, पढ़ाई लिखाई के मामलों में ज़रूर ये थोड़ा पीछे ही रहते हैं, लेकिन जिम्मेदारियों को निभाने के मामले में यह सबसे आगे होते हैं। इन्हें चाहने वाले की कमी नहीं होती, लेकिन जिनके जीवन में ये हम सफ़र बनकर जाते हैं, समझिए वे दुनिया के खुशनसीब लोगों में से एक, क्योंकि खूबसूरती के साथ साथ इनमें जीवन के हर मोड़ पर साथ निभाने का विशेष गुण भी ऐसे व्यक्ति में होता है। बात करेंगे नाम के पहला अक्षर के वाले व्यक्ति कैसे होते हैं। देखिए, इस अक्षर के नाम वाले लोगों को परफेक्ट कहा जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि इन्हें हर काम में परफेक्शन के साथ ही पसंद होता है। अपने पार्टनर के रूप में स्मार्ट और समझदारी साथ ही को पसंद करते हैं। जब तक मन मुताबिक साथ नहीं मिलता ये समझौता बिल्कुल नहीं करते। इनकी भीड़ से अलग और दूसरों से जरा हटकर इन्हें रहना ज़्यादा पसंद होता है। पैसा कमाने को लेकर इनका जरिया बिल्कुल साफ होता है। यह पहले अपने बारे में ही सोचना ज़्यादा पसंद करते हैं। कभी सख्त और कभी नरम स्वभाव को लेकर चलते हैं, लेकिन दोनों ही मामलों में बेहद दृढ़ होते हैं। हाँ, प्यार के मामले में ये बेहद रोमांटिक किस्म के होते हैं और जब किसी से प्यार करते हैं तो खुलकर इजहार करना भी पसंद करते हैं। इस मामले में यह पारंगत होते हैं। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर एल से शुरू होता है। देखिए, एल से शुरू होने वाले नाम के लोग काफ़ी चार्मिंग या यूँ कहें कि आकर्षण होते हैं। ख्वाबों की दुनिया में जीना और छोटी-छोटी चीज़ों में खुश रहना इनका खास गुण होता है। इन्हें जीवन में बहुत कुछ पाने की ख्वाहिश नहीं होती। इस तरह के लोग सभी के साथ प्यार से रहते हैं, लेकिन परिवार की अहमियत इनके लिए सबसे ज़्यादा होती है। कभी-कभी इनके सामने आर्थिक समस्याएं जरूर आती है, लेकिन हर समस्या से निपटने के लिए इन्हें रास्ता मिल जाता है। प्यार के मामले में लोग काफ़ी मतलब संजीदा होते हैं, साथ ही बहुत रोमांटिक भी। प्रेम के लिए इनकी सोच काफ़ी आदर्शवादी होती है और ख्वाबों की दुनिया को अपने साथी से दूर ही रखना पसंद करते हैं। अब बात करेंगे नाम के पहले अक्षर एम से शुरू होने वाले लोग कैसे होते हैं। देखिए, नाम से शुरू होने वाले, एम नाम से शुरू होने वाले लोग बातों को मन में दबाने की प्रवृत्ति के होते हैं। कहते हैं ऐसे नेचर कभी-कभी दूसरों के लिए खतरनाक भी साबित हो जाते हैं। चाहे बात कड़वी हो, यदि खुलकर कोई कहे तो बात वही खत्म हो जाती है, लेकिन बातों को मन में रखकर उसे चलने से नतीजा अच्छा नहीं रहता। ऐसे लोग उचित दूरी बनाए रखना बेहतर है। इनका जिद्दी स्वभाव कभी-कभार इन्हें खुद परेशानी में डाल देता है। खर्च करने से पहले ज़्यादा सोच विचार नहीं करते। सबसे बेहतर की ओर सबसे ज़्यादा आकर्षित ऐसे व्यक्ति होते हैं। प्यार की बात करें तो ये संवेदनशील होते हैं और जिस रिश्ते में पड़ते हैं उनसे मतलब डूबते ही चले जाते हैं और उन्हें ऐसा ही साथी भी चाहिए जिनसे मतलब इनसे भी जान से प्यार करें। यह बात अलग है कि अपनी यह मनसा यह किसी के सामने जाहिर नहीं करते। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर एन से शुरू होता है। देखिए, इस नाम वाले लोग खुले विचार के होते हैं, महत्वाकांक्षाओं से भरे हुए भी होते हैं। हर काम में परफेक्शनल इन्हें पसंद होता है और ये खुद भी बेहतर काम करने को पूरा प्रयास करते हैं। इनका व्यक्तित्व बेहतर आकर्षण होता है जो आसानी से किसी को भी आकर्षित करता है। भाव से कभी भी नरम कभी गर्म भी हो जाते हैं और किसी से मतभेद होने पर पंगा लेने में भी इन्हें देर नहीं लगती। सामान्य तौर पर इनका जीवन संपन्न रहता है। रिश्तों के मामलों में यह लोग काफ़ी संवेदनशील होते हैं और प्यार के मामले में उतने ही रोमांटिक भी होते हैं। अपने प्यार के प्रति ये पूरी तरह से वफादार होते हैं, लेकिन कभी-कभी फ्लर्ट करने से भी इन्हें कोई परहेज नहीं होता। हर हाल में मुस्कुराते रहना इन लोगों की खासियत होती है। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर ओ से शुरू होता है। देखिए, ओ अल्फ़ाबेट वाले लोगों का दिमाग काफ़ी तेज होता है। ये लोग बोलने में कम और करने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं। इसी विशेषता के कारण यह लोग जीवन में सफलता प्राप्त करने में सक्षम होते हैं। जिंदगी में ख्वाब देखना और इन्हें पूरा करने के लिए प्रयास करना इनके जीवन में लगा रहता है और ये हर क्षेत्र में सफल भी होते हैं। समाज के साथ चलने के बजाय ज़रा हट कर चलना इन्हें ज़्यादा पसंद होता है। प्यार के मामले में बहुत गंभीर होते हैं और अपने साथी के प्रति पूरी तरह से वफादार भी होते हैं। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर पी से शुरू होता है। देखिए, पी से शुरू होने वाले नाम के लोग खुले विचार के होते हैं। हर काम को परफेक्शनल के साथ करना इन्हें पसंद होता है। इनके हर कामों में सफाई और खरापन साफ दिखाई देता है। ये लोग दिल के साफ होते हैं और अपनी तरह के लोगों के साथ इनका तालमेल बेहतर होता है।
और सभी को साथ में लेकर चलना इनकी आदत होती है। हाँ, कभी-कभी दुनिया को अपने अनुसार चलाने की आदत भी इनमें होती है, जो इन्हें नुकसान भी पहुंचा देती है। ये लोग अपनी ही उलझनों में उलझे रहते हैं और इनके निर्णय लेने की क्षमता बहुत कमज़ोर होती है। ये लोग वैसे तो सामान्य होते हैं, लेकिन इनकी छवि कई बार विपरीत भी बन जाती है। इन्हें हर कोई नहीं समझ पाता। अब बात करेंगे जिनका नाम क्यू से शुरू होता है, पहला अक्षर क्यू होता है। देखिए, इस अल्फ़ाबेट से जिनका नाम शुरू होता है वे लोग सच्चे और ईमानदार होते हैं। इनमें कलात्मकता का भी भंडार होता है। इस तरह के लोग ज़्यादातर अपनी ही दुनिया में खोए रहते हैं और ज़िंदगी में कुछ पाने की इनमें इच्छा नहीं होती। किस्मत हमेशा इनका साथ देती है। इन्हें बिना मांगे कई बार मोती भी मिल जाता है। प्यार के मामले में ये होते तो है ईमानदार, लेकिन साथी के साथ इनका मतभेद लगा ही रहता है। इनके विचार आसानी से किसी के साथ नहीं मिलते। इनके प्रति किसी का आकर्षण आसानी से हो जाता है। बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर आर से शुरू होता है। देखिए, इस नाम वाले लोग सामाजिक ज़िंदगी जीना पसंद नहीं करते, लेकिन अपने परिवार को बहुत अहमियत देते हैं। पढ़े लिखने में इनकी बहुत अधिक रुचि नहीं होती और भीड़ से अलग होकर चलना इन्हें पसंद होता है। ये हमेशा वह काम करते हैं जो दुनिया नहीं करती और इसलिए लोग इन्हें पसंद भी करते हैं। हालांकि ये लोगों के आकर्षण केंद्र भी होते हैं। इन्हें किस चीज़ की कोई कमी नहीं होती। ये हर जीवन में तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। अपने से ऊपर की सोच और समझ वाले लोग इन्हें आकर्षित करते हैं। खूबसूरती इन्हें अपनी ओर खींचती है। दिल से साफ होते हैं ये लोग, लेकिन कई बार लोग इन्हें गलत भी समझ लेते हैं। वैसे वैवाहिक जीवन में उठाक पटक ऐसे लोगों के लगी रहती है। अब बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर एस से शुरू होता है। देखिए, एस से आरंभ वाले लोग काफ़ी मेहनती होते हैं। ये बातों को इतने धनी होते हैं कि सामने वाले इनकी ओर आकर्षित ही हो जाते हैं। हर मामले में काफ़ी सोच विचार कर काम करना इनकी आदत में शुमार होता है। पर्सनल मामलों को किसी से शेयर करना इन्हें बिल्कुल भी नहीं भाता। कई बार इनके बातचीत करने का अंदाज इनकी छवि को खराब कर देता है। यह प्यार के मामले में काफ़ी गंभीर होते हैं। सोच विचार करके ही ऐसे व्यक्ति जो है कदम उठाते हैं। प्यार मोहब्बत में कुछ थोड़े शर्मीले किस्म के लोग होते हैं ऐसे, जिसके कारण अपनी ओर से पहल करना इनके बक्स की बात नहीं होती। अब बात करेंगे जिनका नाम का पहला अक्षर टी से शुरू होता है। देखिए, टी से जिनके नाम शुरू होते हैं वे आकर्षक दिखने वाले और खुश मिजाज टाइप के लोग होते हैं। मेहनत करने से इन्हें जरा परहेज ही रहता है, लेकिन पैसों के मामले में कोई कमी नहीं होती। अपने मन की बात ये आसानी से किसी को भी नहीं बताते और बातों को सीक्रेट रखने में बेहद माहिर होते हैं। हाँ, प्यार के मामले में काफ़ी रोमांटिक किस्म के होते हैं और अपनी बाकी रिश्तों को भी ध्यान में रखते हैं। बात करेंगे जिनके नाम का पहला अक्षर यू से शुरू होता है।
देखिए, जिन लोगों के नाम की शुरुआत यू से होती है वे लोगों का दिल जीतने में माहिर होते हैं। वैसे तो यह हर मामले में काफ़ी होशियार होते हैं, लेकिन कई कामों को एक साथ करने के चक्कर में काम बिगाड़ भी लेते हैं। दूसरों के लिए मतलब वक्त निकालना इन्हें अच्छी तरह से आता है और आगे बढ़ते हुए ये पीछे मुड़कर देखना पसंद नहीं करते। अपने जीवन साथी को यह सबसे अलग देखना पसंद करते हैं।